हेलो, आज मैं आप लोगों के सामने लाया हूँ सेंटअप का जो एग्ज़ाम अभी चल रही है, बिहार बोर्ड के द्वारा लिया जा रहा है, विभिन्न कॉलेजों का विभिन्न प्रोग्राम जो है के द्वारा कंडक्ट किया जा रहा है। तो इसमें से मैं आज जो है आप लोगों के सामने लाया हूँ हिस्ट्री का, जिसमें से मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें से प्रश्न से जो है एक से सौ तक है ऑब्जेक्टिव। इसमें से मात्र आपको पचास प्रश्नों का उत्तर देना है। जो आपको सुविधा लगे, जो जिसमें आप कंफर्म हो उसी का आप आंसर दें। तो चलिए आज मैं आप लोगों के सामने ज़्यादा से ज़्यादा समय ना गंवाऊँ। इसके बाद जो है फटाफट मैं सिर्फ मैं क्वेश्चंस पढ़ूंगा और उसके उत्तर से दूंगा। तो आज मैं बाद में जो है इसको फिर डील करूंगा। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप देख सकते हैं। कहता है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? तो ये थी हमारा कांस्य युग की सभ्यता थी। नेक्स्ट कहता है सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो इसे लोहा का ज्ञान नहीं था। नेक्स्ट है हड़प्पा किस नदी किनारे स्थित है? सबों को पता है कि ये रावी नदी के किनारे स्थित है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या आता है, इसको हम लोग बारी बारी से देख लेते हैं। नेक्स्ट जो हमारा चौथा क्वेश्चन है, इसमें कहा गया है कि मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? तो मोहनजोदड़ो जो है सिंधी भाषा का शब्द है। नेक्स्ट है कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? ये विलियम जोन्स के द्वारा जो है क्या किया गया था, एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, बिंबिसार किस वंश का राजा था? तो बिंबिसार आपको पता होगा कि ये हर्यक वंश के राजा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं सात नंबर। सात नंबर में क्या कहता है, इसको हम लोग देख लेते हैं बारी बारी से। नेक्स्ट है किस शासक को प्रियदर्शी कहा गया है? सभी को पता है ये ये अशोक को कहा गया है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन से क्या है। नेक्स्ट आठ नंबर में कहता है कि अभिज्ञान शकुंतलम के रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार जो हैं आपको मैं बता देता हूं कि ये हैं हमारे कालिदास जी। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन जो कहा जाता है वो है समुद्रगुप्त। नेक्स्ट है महाभारत में गंगापुत्र के नाम से किन्हें जाना जाता था? तो भीष्म को जाना जाता था। इसके बाद आगे देखते हैं कि गीता रहस्य किसने लिखा था? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा गीता रहस्य लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं फटाफट में कि बारह नंबर का आंसर क्या होगा। घटोत्कच किसका पुत्र था? तो घटोत्कच जो था युधिष्ठिर के पुत्र थे। नेक्स्ट है प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? ये हमारा राजगीर में हुआ था। नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग चौदह नंबर, त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? तो त्रिपिटक बहुत बौद्ध धर्म से संबंधित है। सांची का स्तूप किस राज्य में स्थित है? तो सांची का स्तूप जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं कि नेक्स्ट में कौन सा आता है। जीतल किस धातु का बना हुआ था? ये हमारा तांबा का बना हुआ था। नेक्स्ट कर कहता है अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो ये अबुल फजल के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट है, तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था? ये अकबर ने किया था। अकबर का शासक के रूप में कार्यकाल क्या था? तो ये कार्यकाल आपको पता है, अकबर का शासक के रूप में कार्यकाल था 1556 से लेकर 1605 ईस्वी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? ये 1576 ईस्वी में लड़ा गया था। 21 नंबर, दीन इलाही संबंधित है, ये किससे संबंधित है दीन इलाही? तो अकबर से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? तो भारत का अंतिम मुगल शासक हम लोग कह सकते हैं कि ये बहादुर शाह जफर थे। कमल महल कहाँ अवस्थित था? तो सबों को पता ही है, हम्पी में स्थित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या कहता है? नेक्स्ट है, अयंगर व्यवस्था संबंधित है। अयंगर व्यवस्था विजयनगर से संबंधित है। विजयनगर साम्राज्य में मंदिर के प्रवेश द्वार को क्या कहा जाता था? तो गोपुरम कहा जाता था। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, 26 नंबर में कहता है, अजमेर में किसकी दरगाह थी? तो मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कबीर का जन्म कब हुआ था? ये 1425 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट अब हम लोग देखते हैं कौन सा क्वेश्चन आता है आपके सामने में। क्वेश्चन नंबर 28 है, रामानंद के गुरु कौन थे? तो रामानंद के गुरु हम लोग कह सकते हैं कि राघवानंद थे। बीजक में किसके उपदेश संग्रहित हैं? तो कबीर के उपदेश संग्रहित हैं। इब्न बतूता की पुस्तक का नाम क्या था? किताब उर रहला नाम था। नेक्स्ट हम लोग 31 नंबर में आगे बढ़ते हैं। 31 नंबर में है, चंद्रगुप्त मौर्य के समय आने वाला प्रथम विदेशी यात्री कौन था? ये कौन थे? मेगस्थनीज थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है? नेक्स्ट क्वेश्चन में है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? तो बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में लड़ा गया था। अस्थायी बंदोबस्त कब लागू किया गया था? तो हम लोग कह सकते हैं यह सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू की गई थी। फ्रांसिस बुकानन किस देश का रहने वाला था? ये मैं बता देना चाहता हूँ कि ये ब्रिटेन के रहने वाले थे। कॉर्नवालिस कोड कब बना था? कॉर्नवालिस कोड जो बना हुआ था वो था हमारा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। पैंतीस के बाद हम लोग देखते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैंतीस के बाद छत्तीस नंबर में आ जाते हैं, संथाल विद्रोह का नेता कौन थे? ये सिंधु एवं कान्हू थे। नेक्स्ट है, किस युद्ध के उपरांत ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हुई थी? ये मैं बता देता हूँ, ये बक्सर के युद्ध के बाद। डलहौजी की नीति को क्या कहा जाता था? तो हड़प नीति कही जाती थी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं उनचालीस नंबर में, उनचालीस नंबर का क्वेश्चन है, भारत आने वाले प्रथम यूरोपियन कौन थे? ये थे पुर्तगाली थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर को देश निकाला कर कहाँ भेजा था? इसे रंगून भेज दिया गया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का पहला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो ये पहला विद्रोह इन तीनों चारों में से मेरठ में हुआ था। पहले पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था?
याद होगा सभी को, सबों को पीर अली ने। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कब प्रारंभ हुई थी? तो 10 मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को ये आरंभ हुई थी। 43 के बाद हम लोग देख लेते हैं 44, 44 में क्या कहता है, कलकत्ता में अंग्रेजों के किलेबंद बस्ती का नाम क्या था? ये था फोर्ट विलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, अखिल भारतीय स्तर पर पहली जनगणना कब की गई थी?
पापा ये कौन सा
तो पहली जनगणना कब की गई थी? तो ये था अठारह सौ बहत्तर ईस्वी। भारत में पहली रेल किन स्टेशनों के बीच चली थी?
ये कौन सा पेन है?
तो बम्बई से थाने के बीच चली गई थी। नेक्स्ट है, चौल इमारतें किस शहर की विशेषता थी? ये सबको पता है, ये बम्बई की विशेषता थी। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है 48 में, खिलाफत आंदोलन कब आरंभ हुआ था? सभी को पता है ये हमारा 1919 को। महात्मा गांधी ने पहला किसान आंदोलन कहाँ से शुरू किया था? इन्होंने चंपारण से शुरू किया था। निम्न में कौन सा आंदोलन डांडी मार्च से शुरू हुआ था? सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी जी की हत्या कब हुई थी? तो 30 जनवरी 1948 ईस्वी को इसकी हत्या हुई थी। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 52 में क्या कहता है, बाल दिवस कब मनाया जाता है? 14 नवंबर को मनाया। डांडी किस राज्य में स्थित है? तो डांडी हमारा गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट है, बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो 1905 ईस्वी में की गई थी। कैबिनेट मिशन योजना के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे हमारे स्टेफोर्ड क्रिप्स थे। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट हम लोग का है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये हुआ था हमारा अठारह सौ पचासी ईस्वी में स्थापना हुई थी। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सबों को पता है ये 1906 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1906 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है हमारा, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को राजकीय स्वीकृति कब मिली थी? ये 18 जुलाई 1947 को मिली हुई थी इसको। नेक्स्ट है, पाकिस्तान शब्द किसने दिया था? तो चौधरी रहमत अली के द्वारा दिया गया था। चलिए हम लोग साठ क्वेश्चन, साठवां क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आगे। और साठवां आंसर में क्वेश्चन क्या कहता है, संविधान सभा का गठन किस वर्ष किया गया था? ये 1946 ईस्वी में किया गया था। पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक नहीं है? तो आंसर हो जाएगा साहित्य। कालीबंगन स्थित है। कालीबंगा कहाँ स्थित है मैं बता देना चाहता हूँ। 62 क्वेश्चन, 62 नंबर में राजस्थान। मेगस्थनीज भारत के, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेगस्थनीज भारत के किस राजा के दरबार में आया था? ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है,
पापा खत्म हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तक्षशिला विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो पाकिस्तान में स्थित है। नवरत्न किस शासक के दरबार में था? तो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में था। नेक्स्ट है, हर्यक वंश का संस्थापक कौन थे? तो बिंबिसार थे। चलिए नेक्स्ट है, गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? तो फाहियान जो है भारत आए हुए थे। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 68 के, 68 की ओर बढ़ते हैं। कहता है महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? 18 दिनों तक। अर्जुन किसके शिष्य थे? तो द्रोणाचार्य के थे।
नेक्स्ट है, बुद्ध चरित्र की रचना किसने की थी? अश्वघोष ने की थी। बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो बुद्ध के बचपन का नाम मैं आगे बढ़ाता हूँ तथा सिद्धार्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारे सामने है 72, अकबर का संरक्षक कौन था? अकबर का संरक्षक बैरम खां थे। नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? तो मेहरू निशा था। फतेहपुर सिकरी को राजधानी किसने बनाया था? तो अकबर ने बनाया था। बादशाहनामा किसने लिखा था? अब्दुल हमीद लाहौरी के द्वारा लिखा गया था 75 नंबर में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, हरिहर बुक्का किस वंश के थे? तो ये हरिहर बुक्का संगम वंश के थे। नेक्स्ट है, डेमिगोश पेइस किस देश के यात्री थे? ये पुर्तगाली के थे। नेक्स्ट है, चैतन्य महाप्रभु किसके उपासक थे? चैतन्य महाप्रभु कृषि सॉरी कृष्ण के उपासक थे। मार्को पोलो किस देश से आया था? ये इटली से आए हुए थे। चलिए अब 80 नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। 80 नंबर में क्या बोलता है, कोल विद्रोह कब हुआ था? ये 1831 ईस्वी में हुआ था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? ये पामर्स्टन थे। नेक्स्ट है, बैरकपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभ किसने किया था? तो बैरकपुर में सबों को पता है मंगल पांडे के द्वारा किया गया था। स्वेज नहर व्यापार हेतु खोली गई थी, तो स्वेज नहर जो व्यापार हेतु खोली गई थी वो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में खोली गई थी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कहता है पुतली बाई, क्या होता है? पुतली बाई किसकी माता थी? ये महात्मा गांधी की माता थी। द्विराष्ट्र सिद्धांत किसकी सोच थी? ये मोहम्मद अली जिन्ना की सोच थी। किसके अनुरोध पर गांधी जी चंपारण गए थे? तो राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर ये गए थे। खेरा किस राज्य में स्थित है? ये गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट चलिए हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्या कहता है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ये 1919 में हुआ था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्या है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे? तो 1915 ईस्वी में आए थे। नेक्स्ट कहता है गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? ये 5 मार्च 1931 ईस्वी को हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट में देख लेते हैं कौन सा आगे आता है मेरा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट योजना की घोषणा कब की गई थी? ये 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी। पाकिस्तान ने अपना प्रथम स्वाधीनता दिवस कब मनाया था? ये 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। नेक्स्ट है, भारत किस वर्ष गणतंत्र बना था? तो 1950 ईस्वी को ये गणतंत्र बना था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं।
वास्को डी गामा भारत कब आया था? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था। होटल ताजमहल किस उद्योगपति ने बनवाया था? तो जमशेद जी टाटा के द्वारा ये बनाया गया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं छबीली किसका नाम था? छबीली थी किसकी नाम? लक्ष्मीबाई की। संतानवे खत्म। अब हम लोग अंठानवे की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं इसमें क्या बोलता है। कहता है 1911 में इंग्लैंड के राजा जॉर्ज पंचम और उनकी रानी मैरी के स्वागत के लिए निर्माण किया गया था। तो क्या किया गया था? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किया गया था। नेक्स्ट है 99, इब्न बतूता कितने वर्षों तक भारत में रहा? तो देखिए ये जो है आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा राइट आंसर 10 वर्ष। नेक्स्ट है भारतीय संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो सबों को पता ही है राजेंद्र प्रसाद थे। तो चलिए ये हमारा शो क्वेश्चन था। आप लोग इस चैनल पे बने रहें, इसी प्रकार से अन्य विषयों की भी मैं इसमें जो है वीडियो लाता रहूँगा।